लेकिन शाप को सुनाई कैसे देता होगा यह कमपन मैसुस करता है अर्थत इसको सुनाई भी देता है सुनाई कैसे देता है शाप की भित्री कान के नली से जोड़ती है साप ध्वनी को त्वचा से ग्रहन करती है और जब्डे की हड़ी से होता हुआ भित्री कान की नली तक प पहुंचती है उस समय जो बाइब्रेट इसको मैसूस होता है उसी से ये अपने ध्वनी को पता लगा लेता है तो फ्रेंड हमरे यूटूब चैनल में आप सभी का सौगत है तो फ्रेंड आज फरवरी दो तारीक है और आज को मोसम आप देख सकते हैं थोड़ा बारिज भी हलका फुलका हो रहा था तित्ति फक से मेरे घर के जस्ट बगल में एक चाचा का घर है जहां पर एक साप निकला है किनारे किनारे धूप सेखने के लिए यह के दिखता है की वो सकने बाहरा दो हमने शूकर कि हम भी बड़िया यह अहमें भूमी काने औरी हम अपने खेट में छोड़ें इसको तो फैन देख सकते हैं कितना खुब्सूरत साफ तो अभी जो मैंने इसको टच किया या झाओ को इसको पकड़ा वहा हूं तो यह मेरे को वह इतना जाधा ठंद लगा अगर कोरी शेयर जो है अगर थोड़ा भी धूप निकलता तो यह साप को मैं ऐसा कभी पकड़ नहीं पाता है यह बौट भागता और इसको हम पकड़ नहीं पाते हैं त दोड़ता है क्योंकि हर सापों में से सबसे तेज भागने वाला साप यह है जिसको हम धामन कहते हैं बंगला में दावास साप कहते हैं इंग्लिस में रेड़ स्नेक के नाम से जानते हैं तो यह साप जो होता है रेड़ स्नेक इसके नाम इसलिए है क्योंकि यह चुहा को खाने जासे हुँमन के पहली बार आया होगा जैस्सा कोई इंशान के हातों में पहली बार यह आया होगा तो थोड़ा वहुत डर रहा है लेकिन हम इसको slow-mo में पख़ड़ेंगे ताकि इसको भी खात्रा महसूस नहीं होगा कि मेरे को कोई पकड़ रखा है या नहीं रखा है इसको मेश्ज होने नहीं देना है क्योंकि सापको पकड़ने का यह की तरीका, इसको जितना हम अम सलो पकड़ेंगे możemy रहें चाहिए तो फ्रेंट जैसे कि आप जानते हैं हर साल कम से कम जैसे हमारा फसल हम लोग घर पे लाते हैं तो हमारे घर में रखे यह फसल में से कम से कम हर सल 10 परतिशा तनाद चूहा खा जाता है इसलिए चूहा को खाने के लिए यह साप गौड गिफ्ट है और यह साप ऐसा भी है कि जैसा हमारे घर के आसपास कभी छोटे छोटे जहरीले साप भी घुमा करते हैं तो यह साप जहरीले साप को भी खा जाता है यह साप दूसरे साप को खा जाता है जैसा चोटा अगर इसी रै्ड स्ट्प का बच्चा भी अच्छु होगा जो चौटा तो भी यह सब खाजाता है। यह एक सिस्टम है और एक सिस्टम को बैलेंस करके रखता ही है और यह सहब हमारे जीवन में बहुत ही अहम भूमी का निवाता है तो आप एक बर करीब से दिखा देता हूं इसका पैचान कि आप देख सकते हैं हाँ तो साप ने कहीं लोग कहते हैं साप का कान नहीं होता है होता नहीं है आप लेकिन साप को सुनाई कैसे देता होगा। ये कम्पन मैसुस करता है अर्थत इसको सुनाई भी देता है। सुनाई कैसे देता है। शाप की भित्री कान के नली से जोडती है, साप ध्षानी को तवचा से गero Ça करती है। और जबडे की हड्λी से होता हुआ भित्री कान की नली तक पेहुचती है। कान नहीं होता है बट कान की नली होता है तो कान की नली तक पहुंचती है उसस्य समय जो इसको मैसूस होता है उसी से इसे हिए अपने ध्ध्वन को पता लगा लिगा लेता है आज बहुत खुप्सकूरात सब है, तो आए दिन जैसे कि आप देख रहे हैं, आए दिन लोग सापों को बहुत ही ज्यादा मतलब मार रहे हैं, या तो कहीं जैसे किसे को दिखता हूST अखे करें, इंके के जिसज़गह पर सबस्क्राइब करें दोने के बाद उसको फिर वे साप कफड़े से पोछ देना तुस्से कोई खतरा नहीं कोई कुछ नहीं होता है तो फ्रेंड करते हैं रिलीज तो फ्रेंड हमारा रिलीज वीडियो अगर आपको पसंद आते हैं शापों से जुड़ी हुई तमाम जानकरी आपको अगर पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को प्रीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जोरू करें बटन तमाने बिल्गुल मत भ तो जैसे कि आप देख सकते हैं